Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आप सभी का स्वागत है हमारे आज के इस वीडियो में। और इस वीडियो में बात करने वाले हैं कई सारे मुद्दों पे, और मुद्दे हैं स्टूडेंट के NTPC JE की वैकेंसी को लेकर, ALP technician exam dates को लेकर, ALP की RRB चेंज करने वाले लिंक को लेकर, 15 तारीख यानी कि आज के ट्विटर कैंपेन को लेकर बहुत सारे सवाल बहुत सारे स्टूडेंट के हैं। उन सभी मुद्दों पर इस वीडियो में चर्चा करेंगे। छोटा सा वीडियो रहेगा, बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखें। बहुत से टीचर्स की, बहुत से लोगों की सच्चाई आपको बताने वाला हूं इस वीडियो में, तो आप वीडियो को ज़रूर देखें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक भी करें। उससे पहले एक छोटा सा अपडेट टेक्स्ट बुक की तरफ से, HAPPY HOUR SALE का लाभ आप लोग ले सकते हैं। देखो, Exam अगर कोई भी पास करना है तो मॉक टेस्ट तो लगाने पड़ेंगे, प्रीवियस ईयर टेस्ट भी लगाने पड़ेंगे, प्रैक्टिस सेट भी लगाने पड़ेंगे, और ये सभी आपको टेक्स्ट बुक पर मिल जाएंगे। मात्र पाँच सौ रुपये में आपको yearly Testbook Pass Pro मिलेगा। एक साल तक एसएससी, बैंकिंग या किसी भी Exam की तैयारी करते हो, सबके mock test, previous year test, practice set आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। सत्रह प्लस लैंग्वेजेस में टेस्ट मिलते हैं, बीस लाख से ज़्यादा स्टूडेंट टेस्ट लगाते हैं। तो एक बार टेस्ट लगाओगे तो अपनी औकात का आपको पता लग जाएगा कि इस भीड़ में आप लोग कहाँ स्टैंड करते हो, कौन सा टॉपिक आपका वीक है, उस पर आप लोग काम कर सकते हो। तो सारे लाभ आपको मिलेंगे, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके इसको परचेज़ कर लीजिए। और परचेज़ करते टाइम EG10 code का यूज़ कर लेना, तो ट्वेल्व परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। सिलेक्शन होने पर हंड्रेड परसेंट रिफंड भी मिल जाएगा। ठीक है, लिंक डिस्क्रिप्शन में जाके अभी परचेज़ कर लो। तो सबसे पहला सवाल स्टूडेंट का NTPC और RRB JE की वैकेंसी को लेकर है। अब क्यों है ये सवाल? ये सवाल है इस एनुअल कैलेंडर को लेकर। देखो, गवर्नमेंट ने 2024 की शुरुआत में बहुत बड़े-बड़े अक्षरों में लिखा कि हमने Exam कैलेंडर जारी किया है, लेकिन Exam कैलेंडर सिर्फ नाम का ही Exam कैलेंडर रह गया। देखो, यहाँ पर इन्होंने बोला था कि भाई जुलाई और सितंबर के बीच में हम चार रिक्रूटमेंट निकालेंगे, जिसमें NTPC का एक ग्रेजुएट लेवल का रहेगा, एक रहेगा अंडर ग्रेजुएट लेवल यानी कि ट्वेल्थ वालों के लिए, एक रहेगा जूनियर इंजीनियर और एक रहेगा पैरामेडिकल के लिए। लेकिन यहाँ पर बड़ी खबर ये है कि जुलाई जा चुका है, यानी कि जाने ही वाला है, आप लोग कह सकते हैं कि आधा जुलाई जा चुका है, आधा जुलाई आपका बचा हुआ है, लेकिन कोई अपडेट किसी वैकेंसी को लेकर नहीं है। और इन वैकेंसी को तो आप छोड़ दीजिए, ऊपर की जो दो वैकेंसी आई है इनका ही अपडेट अभी तक पेंडिंग है। ALP का अभी तक RRB चेंज करने का लिंक जारी नहीं हुआ है, कोई अपडेट नहीं है। देखो, अभी गवर्नमेंट कहती है कि हम Exam कैलेंडर को फॉलो कर लेंगे, ये वैकेंसी निकालेंगे, तीन साल तक पूरा प्लान चलेगा। ये एक साल अगर फॉलो हो जाए तो ही बहुत बड़ी बात है। टेक्नीशियन की Exam डेट्स, ALP की Exam डेट्स को लेकर कोई अपडेट नहीं है। ALP का RRB चेंज करने का लिंक नहीं आया, लेकिन जो प्रधानमंत्री जी हैं उनकी बड़ी-बड़ी बातों में कमी नहीं आनी चाहिए। देखो, बिल्कुल ताज़ा बयान है, पिछले तीन चार सालों में पैदा हुए आठ करोड़ नए रोजगार। मुझे तो समझ ये नहीं आ रहा, अगर ये आठ करोड़ रोजगार पैदा हुए तो ये गए कहाँ?
क्या ये पाकिस्तान वालों को मिल गए या बांग्लादेश वालों को मिल गए? क्योंकि इंडिया में तो इतने रोज़गार नहीं मिले। देखो कितना बड़ा आर्टिकल है, रोज़गार पर विवाद हुआ, केंद्र बोला हर साल दो करोड़ से अधिक नौकरियाँ दी हैं। अब आप लोग खुद देख लो, पिछले पाँच साल में जो इन्होंने railway का रिक्रूटमेंट अभी तक कंप्लीट नहीं कराया, रेल मंत्री जी उसे ही गाते हैं हर जगह और उसी को जो है ये दो करोड़ रोजगार पर ईयर बता रहे हैं, ठीक है। तो ये भी कहीं ना कहीं झूठ है। कहने का मतलब क्या है कि ये सारी चीज़ें बिल्कुल हवा में हैं। RRB JE NTPC की वैकेंसी को लेकर जो स्टूडेंट पूछ रहे हैं, तो देखो भाई किसी के पास कोई अपडेट नहीं है, ठीक है। वैकेंसी कब आएगी, जुलाई में आएगी, अगस्त में आएगी या सितंबर के लास्ट में आएगी, कुछ नहीं कह सकते। RRB JE का ये एक अपडेट आया था अभी कुछ दिन पहले, अगर बात करें अट्ठारह छः दो हज़ार चौबीस को, और इसमें यहाँ पर इन्होंने कहा था कि भाई जो नोडल आरआरबी वगैरह है वो सत्ताईस छः में डिसाइड कर दिया, लेकिन अभी तक तो कोई अपडेट नहीं है। जेई की वैकेंसी को लेकर भी नहीं है, पैरामेडिकल को लेकर भी नहीं है, ठीक है। वहीं बात करें आरआरबी चेंज करने का जो लिंक है उसका कोई अपडेट नहीं आ रहा है, और उम्मीद जताई जा रही थी क्यों जब नोटिस आया था कि उसके बाद जो है आरआरबी चेंज करने का लिंक आएगा, तो नया हफ्ता शुरू हुआ है, आज मंडे है, तो बस उम्मीद लगाई जा सकती है कि भाई आज कुछ अपडेट आए या इस हफ्ते में कोई अपडेट आए। बाकी इसके अलावा और भी कुछ नहीं कह सकते। अब सबसे बड़ा मुद्दा है ईसीए और ट्विटर कैंपेन को लेकर। पहले ईसीए की बात कर लेते हैं। काफ़ी स्टूडेंट पूछ रहे हैं सर ईसीए का क्या हुआ, किसको मिला, क्या मिला। तो देखो यार, जो ईसीए वाली वेबसाइट है ना, उस पर नए नए अपडेट्स आते रहते हैं, कभी टेंडर क्लोज, कभी टेंडर फाइनलाइज, कभी न्यू टेंडर ओपन हो जाता है। समझ में ये नहीं आ रहा कि कौन सा टेंडर किसके लिए है, ठीक है। और बहुत बड़ा चैनल है जो बीस लाख सब्सक्राइबर वाला, उन्होंने भी एक ईसी पे वीडियो बनाया था, वो डिलीट करना पड़ा क्योंकि टेंडर रेगुलरली चेंज हो रही हैं, तो ईसी का कोई अपडेट नहीं है। और आज पंद्रह तारीख को एक ट्विटर कैंपेन भी था, ठीक है, और ये ट्विटर कैंपेन होने से पहले ही फेल हो चुका है। क्यों हो चुका है? देखो, किसी भी बड़े टीचर ने इस पर कोई वीडियो नहीं बनाया है जैसा बनाना चाहिए था। इसका अपडेट लगभग सात से आठ दिन पहले दिया गया था कि भाई पंद्रह तारीख को एक ट्विटर कैंपेन रखा जाएगा वैकेंसीज इंक्रीज कराने के लिए टेक्नीशियन की, लेकिन किसी ने कोई वीडियो नहीं बनाया, कोई सपोर्ट में नहीं है, ठीक है। तो जब कोई सपोर्ट में नहीं है तो कहाँ से कैंपेन हो जाएगा? देख लेना, हैशटैग ट्रेंड करना तो दूर, शायद वहाँ पे दिखेगा भी नहीं आपको, क्योंकि किसी भी बड़े टीचर ने ऐसा कोई वीडियो नहीं बनाया। मैंने दो तीन वीडियो बनाए, एक दो टीचर और हैं उन्होंने दो तीन वीडियो बनाए, लेकिन कुछ भी ऐसा पॉजिटिव रिस्पॉन्स नहीं है। तो सारे सवालों का एक ही जवाब है कि बस आप लोग इंतज़ार करिए, पढ़ाई अपनी करते रहिए, क्योंकि ये जो एग्ज़ाम कैलेंडर वगैरह है ये तो फॉलो होने से रहे आपका, बस ऐसे ही जो स्लोली प्रोसेस है वो चलेगा, वैकेंसीज आएंगी, आप पढ़ते रहिए पढ़ते रहिए, जब एग्ज़ाम होगा एग्ज़ाम हो जाएगा, जब रिजल्ट आना होगा आ जाएगा, और जब सिलेक्शन होना है तो हो जाएगा। इस गवर्नमेंट में आप सिर्फ यही उम्मीद कर सकते हैं। अच्छा, कुछ लोग ये भी बोल रहे थे सर आप जो है बीजेपी विरोधी हो, कांग्रेस की बहुत तारीफ करते हो। भाई ना तो मैं किसी का फ़ैन हूँ, ना मैं किसी का विरोधी हूँ। जो कंडीशन है वो आपके सामने है, अगर आप समझदार हैं तो आपको दिख रही होगी, अगर आप अंधभक्त हैं तो आपको नहीं दिख रही होगी। सीधा सा यही मेरा जवाब है, ठीक है। बाकी अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, जो भी आपकी राय हो, जो भी आपका गुस्सा हो कमेंट बॉक्स में निकाल सकते हैं।